भिंड कलेक्टर संजीर श्रिवास्तव के द्वारा हालकी के दिनों में मिलावट सर्सों पर एक्शन लिया गया। रहांजिला कलेक्टर ने मिलावटी सर्सों के गोदाम को सील कर दिया था। लेकिन सील करने के बावजूद आधी रात में दबंगो ने मकान से सर्सों को ही ग कर ले गए जबकि सील किये गए मकान की चावी तहजिल के प्रश्रासनिक अधिकारियों के पास थी इसके बावजूद दबंगों ने अपनी दबंगाई दिखाते हुए इस खटना को अंचाम दिया आपको बनाएंगे सोसाइटी वारे जो पीम मनें गेंगे गए बता प्री टीम मनाईगे उसके एगरी कल्चर वाले भी है उसमें कोपलर्टी वाले इसके विपाव लगे जावी जबागरी शावी तो नहीं साई है प्रीम मनें मस्ना ऐदे इसा यु जबेख दे गाढ़ा इसी तरह बकाथ में सामान देते हैं यह घमा हopia दो चूए अलगी का प्र ही असलगया था पर्फो तेने उस दिन, बंदरा वीस दिन हो गए भी कम से कम, अब जादा भी नहीं आते हमारे, तो मुगेश कोषवाजी आए, उनने की दो दिन को सर्तों बरवालो दादी थी अखेली उनने खाली, उनने बरवाली, उनने बोला सर्तों दो दो दन वाद उठाले जाए, और उसी दिन दे जूसरे दिन करेंट में फोर्साया कुरी मडम बगेर आए, तैसिल्दार से उनने सील्ड करके चली है, ओ ये बोल रहे थे दो नमगर का माल है इसमें, नहीं बवारी थे, मन प्रेमी थे, ही के समाजी है, तो दाजी अकेली थी हमारी, उनने बोला का तुम दो दिन को रख लो, हम दो दिन वाद उठाले जाएंगे, उस दिन दे सुभाही पुलिसागी गौर तलब है कि भिंड के मौक अस्पे के खरीदी केंद्र पर कलेक्टर संजीव श्रिवास्तव ने मिलावटी सरसो को पकड़ा था, जिसके बाद उन्होंने वेर हाउस को सील कर दिया था, कलेक्टर के द्वारा वेर हाउस के अलावा कोपनियता की सूचना पर, एक मकान म रखी हुई मुकेश कुश्वाह नामक व्यक्ति की मिलावटी सरसो भी सब्की थी, जिसके तुलाई खरीदी केंद्र पर होने वाली थी, और उस मिलावटी सरसो को हरजेंद्र कुश्वाह के मकान में रखवा दिया गया था, और उस कमरे को सील कर दिया गया था, इसके अवजुद भी दबंगों ने अपनी दबंगाई का अस्तमाल करते हुए सरसों को चुरा लिया। प्यूर रिपोर्ट, MP News, भेंड।